तो दोस्तों हम आ चुके हैं एक और नए फ्रेश वीडियो के साथ आप सभी के सामने। एंड दोस्तों आज का ये वीडियो बहुत ही ज़्यादा यूनिक होने वाला है, क्योंकि दोस्तों आज के इस वाले वीडियो में हम लोग सीखेंगे कि आप अपने हेयर में कट कैसे लगा सकते हैं एंड साथ ही साथ आप अपने बीएड को कैसे सेट कर सकते हैं। जैसे कि दोस्तों आप अपने दाढ़ी को बिल्कुल प्रोफेशनल तरीके से कैसे सेट कर सकते हैं, वो भी autodesk स्केचबुक के अंदर। तो काफ़ी इंटरेस्टिंग वीडियो होने वाली है, तो फटाफट से वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल पर तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि हम आप लोग के लिए ऐसे ही editing वीडियो लाते रहते हैं। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है राहुल कुमार शर्मा, आप देख रहे हैं RKPS photo editing। तो चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं।
सो दोस्तों फाइनली हम आ चुके हैं अपने मोबाइल फ़ोन के स्क्रीन पे और ये जो है ना मेरा ओरिजिनल सा फ़ोटो है। यहाँ पे देखिए तो मैंने ऑलरेडी पहले से अपने फेस को स्मूथ करके रखा हूँ ताकि वीडियो ज़्यादा लंबी ना हो। हालांकि आपको पता है कि फेस को स्मूथ कैसे करते हैं, आपको इतना पता हो, अगर नहीं पता हो तो आप मेरे चैनल के अंदर जाकर वीडियो देख सकते हैं, वहाँ पे आपको पता लग जाएगा कि आपको फेस को स्मूथ कैसे करना है। बाकी हम इस वीडियो में सीखेंगे कि हम अपने हेयर में कट कैसे लगाने वाले हैं बहुत ही बेटर तरीक़ा से, और जो मेरा बियर्ड है इस पर हम कैसे इसको हम अच्छा से सेट करने वाले हैं, ठीक है। तो ये चीज़ मैं autodesk के अंदर करने वाला हूँ। तो सिंपली से क्या करेंगे, हम यहाँ से इस फ़ोटोज़ को autodesk स्केचबुक के अंदर भेज देंगे। आपको पता ही है कि autodesk में हम अपने फेस को स्मूथ करते हैं और भी सारी जो चीज़ें हम लोग करने वाले हैं इस वीडियो में, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए मैं अपने फ़ोटो को भेज लिया हूँ autodesk स्केचबुक के अंदर, और जो भी मैं स्टेप बता रहा हूँ इसको आप लोग ध्यान से देखना, क्योंकि मिस करोगे तो आप नहीं सीख पाओगे, ठीक है। तो आपको अपने फ़ोटो को भेज लेना है। देखिए यहाँ पे आपको सबसे पहले मैं ये बता रहा हूँ कि आपको अपने दाढ़ी पे दाढ़ी को कैसे सेट करना है। हालांकि यहाँ पे देखिए तो काफ़ी बेकार सा लग रहा है, तो इसको मैं सेट करूँगा, ठीक है। तो सबसे पहले तो हम ये वाला पार्ट्स जो है सेट करने वाले हैं। तो कुछ इस तरीक़े से आपको मैनेज मतलब अपने हिसाब से इसको एडजस्ट करना है। उसके बाद आपको यहाँ पे क्लिक करना है, ठीक है, इस वाले टूल पे, और यहाँ पे एक सिलेक्शन नाम का ऑप्शन दिया होगा, इस पर आपको टैप करना है। उसके बाद सिंपली से आपको इस वाले ऑप्शन पे टैप कर देना है, ठीक है। देन उसके बाद अब आपको क्या करना है, इस तरीक़ा से आपको अपने हाथों से सिलेक्शन करना है। देखिए बढ़िया सिलेक्शन नहीं हुआ, अपने हिसाब से इसको एडजस्ट कर लीजिएगा जैसे भी आपको सिलेक्शन बनानी हो, मतलब आराम से बनाना, या फिर आप जल्दी भी करोगे ऐसे तो बढ़िया सिलेक्शन बन जाएगा। तो अपने हिसाब से इस तरीक़ा से सिलेक्शन बनाना, ठीक है, जहाँ से भी आप दाढ़ी को सेट करना चाहते हो, ठीक है। और इसको थोड़ा सा आपको ट्राई करना पड़ेगा दो तीन बार, तब जा कर के ये होगा। देखिए मैं कितना बार किया, अभी भी सिलेक्शन बढ़िया नहीं बना। हाँ चलिए और थोड़ा सा नीचे जाएगा ऐसे, ओके। मैं आपको बस जानकारी के लिए बता रहा हूँ, आप ट्राई कीजिएगा, ठीक है, बहुत ही अच्छा बनना। तो यहाँ पे देखिए मैंने सिलेक्शन बना लिया। उसके बाद अब हमें क्या करना है, हम कुछ नहीं करना है, बस सिंपल से जाएंगे यहाँ पे ब्रश वाले आइकन पे और यहाँ पे स्मॉज टूल पे क्लिक करके ये वाला ब्रश हम सेलेक्ट कर लेंगे। देन इसके बाद सेटिंग पे जाएंगे। सेटिंग हमको क्या करना है कि यहाँ पे आ, कितना रखेंगे, सिक्स या सेवन रख लेंगे। यहाँ पे भी सिक्स या सेवन हम रख लेंगे। इतना आपको कर लेना है। उसके बाद आपको ब्रश वाले आइकन पे यहाँ पे क्लिक करके इस वाले ब्रश को सिलेक्ट कर लेना है। देन उसके बाद इस तरीके से जूम करना है, ध्यान रखना। उसके बाद आप ऐसे अप्लाई करते रहना।
यह आपका जो ब्रश है ना, यहाँ पे देखिए बाकी जगह पे काम नहीं करेगा, जहाँ पे आप सिलेक्शन बनाए हैं ना वहीं पे काम करेगा। तो इस तरीके से आपको केवल अपने ब्रश को अप्लाई कर देना है अपने जहाँ भी कटिंग वगैरह लगाना है वहाँ पे। तो देखिए ये इधर काम नहीं करेगा, ये काम करेगा बीच में जहाँ सिलेक्शन बनाया है। आप बाकी आप ऐसे भी कीजिएगा तो इधर काम ये नहीं करने वाला है, क्योंकि जितना एरिया सेलेक्ट हुआ है ना उसके अंदर ही इससे काम होने वाला है, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए अगर इसको आप हटाइएगा ना तो आप देख पाओगे कि यहाँ पे बहुत ही अच्छा यहाँ पे दाढ़ी आपका सेट हुआ हुआ दिखेगा। देखिए यहाँ पे हम क्रश करेंगे तो देखिए ये मैंने कुछ इस तरीके से दाढ़ी को सेट कर लिया। उसके बाद इसको मैं जल्दी जल्दी किया, हालांकि आप लोग इसको आराम से करना और बढ़िया से करना तब जा कर के हो पाएगा, क्योंकि इस चीज़ को आपको सीखना है। फिर से आपको जाना है सिलेक्शन पे और एक यहाँ पे भी आपको सिलेक्शन बनाना है, ठीक है। तो इस चीज़ को भी थोड़ा सा ध्यान से, एक बाइक आप ऐसे कट लगाइएगा, ठीक है। देखिए ऐसे कट लगा के ऐसे खींच देना है ऐसे, ताकि एरिया सेलेक्ट हो, जो एरिया हमें नहीं चाहिए, जैसे ये वाला एरिया हमें नहीं चाहिए, ठीक है। चलिए हम इतना हम कट लगा लिए। उसके बाद हम क्या करेंगे, जितना हम सेलेक्ट किए हैं ना एरिया, यहाँ का हट जाने हट जाएगा। सेटिंग पे जाएंगे और इसके सेटिंग को हम थोड़ा सा और ज़्यादा हम रखते हैं, क्योंकि थोड़ा सा दिक्कत आ रही थी। दस के अराउंड, इसको भी हम रखेंगे दस के अराउंड। उसके बाद हमें ये वाला ब्रश जो है सिलेक्ट होना चाहिए। देन उसके बाद इस तरीके से हम सिलेक्शन बनाएंगे। तो यहाँ पे आप देख पाओगे कि ये जो आपका दाढ़ी है ना, यहाँ से कटा हुआ दिखेगा। थोड़ा सा ब्रश का साइज आप बढ़ा सकते हैं और ऐसे आपको पहले सिलेक्शन कर लेना है, ठीक है। ये थोड़ा सा टाइम लेगा, देखिए। तो इस तरीके से आप सिलेक्शन कर लेना। उसके बाद ब्रश के साइज छोटा करके आप अपने हिसाब से इसको जो ये ब्रश का जो दाग वगैरह है ना, ये आप एडजस्ट कर लेना। जब आप ब्रश के साइज थोड़ा बहुत कम कीजिएगा तो ये एडजस्ट हो जाएगा, ठीक है। तो ऐसे आप अपने दाढ़ी वगैरह जो है ना सेट कर सकते हो इस तरीक़ा से। अब चलिए इस, इसका साइज़ हम थोड़ा सा कम कर ले रहे हैं क्योंकि बहुत ज़्यादा हो गया था साइज़, तो इसको हम लोग थोड़ा सा और कम कर लेंगे, थ्री और फोर। उसके बाद हम क्या करेंगे, इस तरीक़े से बहुत आराम से अपने हिसाब से, जैसे ये भी ध्यान में रखना है कि जहाँ पे हमें ब्राइट एरिया है उसको ब्राइट ही रखना है, जो डार्क एरिया है उसको डार्क ही रखना है, ठीक है। तो अपने हिसाब से आप एडजस्ट कर लेना। हालांकि मैं ये केवल बता रहा हूँ, आप जब इसको प्रैक्टिकली यूज़ करोगे तो आपको पता लग जाएगा कि कितना आसान है। अब यहाँ से हम इसको हटा देंगे तो देखिए यहाँ पे भी ये कटिंग बन चुका है हमारे दाढ़ी के अंदर। इसी तरीके से आप यहाँ पे भी लगा सकते हो, ठीक है। आप यहाँ पे भी आराम से जाना, यहाँ पे सिलेक्शन में, और इसको आप ऐसे एडजस्ट करके ऐसे आप कर लेना, ठीक है। थोड़ा सा दाढ़ी को लेना ऐसे। उसके बाद आप फिर से यहाँ पे जाओगे ब्रश के अंदर और आपका ये वाला ब्रश सेलेक्ट करके थोड़ा सा इसके साइज वगैरह आप बढ़ा लेना। उसके बाद आप इसको इस तरीके से यूज कर सकते हो। तो देखिए यहाँ पे आपका ये भी एक कटिंग दिखाई देगा।
तो कुछ इस तरीक़ा से आप अपने दाढ़ी में दाढ़ी को सेट कर सकते हो, ठीक है। अब मैं बताऊंगा कि आप अपने हेयर में कटिंग कैसे लगा सकते हो जिससे थोड़ा सा अच्छा दिखे। तो इस तरीक़ा से आप दाढ़ी सेट कर लेना। यहाँ से देखिए, बाकी जो ये दिख रहा है ना दाग वाग, इसको थोड़ा आप अपने ब्रश के साइज़ को छोटा करके इस तरीक़ा से आप अपने हिसाब से इसको एडजस्ट कर लेना। देन उसके बाद यहाँ पे हम सीखेंगे कि अपने हेयर में हम कटिंग कैसे लगाएंगे। तो हेयर में कट लगाने के लिए आपको कौन सा टूल यूज़ करना है, तो सिंपल से आपको उसी टूल पे क्लिक करना है और यहाँ पे देखिए गाइड्स का जो ऑप्शन है ना, इस पर आपको क्लिक कर देना है और यही टूल से हम हेयर में कट लगाने वाले हैं। हालांकि ये, ये वाला टूल का यूज़ बहुत लोग बताए होंगे, तो आपको इतना रखना है। उसके बाद आपको इसको थोड़ा सा और बड़ा कर लेना है इस तरीक़ा से। उसके बाद ये देखिए नीचे से कट लगता है, ऊपर से हमको कोई मतलब नहीं है। जाएंगे हम ब्रश पे, लाइब्रेरी के अंदर जाएंगे और हमें ये वाला ब्रश लेना है, ठीक है, smudge soft round brush two. Then इसके बाद सेटिंग पे जाना है, सेटिंग हमें इतना ही रखना है। उसके बाद इस तरीक़ा से मतलब फॉलो करना है। थोड़ा सा ब्रश का साइज़ हम बढ़ा लेंगे, दो तीन बार ऐसे आप कीजिएगा तो ये कट लग जाएगा। तो देखिए आप लोग इस तरीक़ा से आप अपने हेयर में भी अच्छा वाला कट लगा सकते हैं। सेम आप लोग यही स्टेप फॉलो कीजिए और देखिए एक बार ट्राई कीजिए कि आप भी कट लगा पाते हैं नहीं। ऐसे आपको करना है। तो ये बहुत आसानी से आप ऐसे आप कटिंग वगैरह लगा सकते हैं। बाकी आईब्रो पे भी आजकल फैशन चल रहा है, आईब्रो पे भी लगा सकते हैं। तो इस तरीक़े से कट लगाने के बाद आपको क्या करना है, फिर से ब्रश पे जाना है और यहाँ पे ये वाला ब्रश सेलेक्ट करना है। उसके बाद इस तरीक़े से ये जो कटिंग दिख रहा है ना, इसको आपको ऐसे आप कर दीजिएगा तो ये हट जाएगा यहाँ से और बहुत ही अच्छा दिखेगा। इतना आप कर लेना। उसके बाद आपको थोड़ा फेस को और गोरा भी करना है, तो फेस को गोरा करने के लिए आपको पता ही होगा, सिंपल से हम लेयर पे जाएंगे, यहाँ से एक लेयर सेलेक्ट करेंगे। देन उसके बाद हम इस वाले कलर पे जाएंगे, हमें ये वाला कलर सेलेक्ट कर लेना है इस तरीक़ा से, ठीक है। और यहाँ पे फिर से लेयर पे क्लिक करना है, यहाँ पे जाना है नॉर्मल से इसका सॉफ्ट लाइट आपको कर देना है। देन उसके बाद ब्रश पे जाना है और आपको ये वाला ब्रश सेलेक्ट करना है, मीडियम ब्रश यहाँ पे है। उसके बाद बस आपका हो गया काम। इस तरीक़ा से आपको अप्लाई कर देना है अपने फेस पे। तो ये जो है आपका फेस बहुत ज़्यादा गोरा दिखेगा, लेकिन ये काफ़ी बेकार सा दिख रहा है। तो सिंपल से हमें जाएंगे यहाँ पे और इसको हमें थोड़ा सा अपोसिटी इसका कम रखेंगे, देखिए। तो अपने हिसाब से आप रख लेना, इतना आपको रखना हो, इस तरीक़ा से आपको कर लेना है। तो इससे क्या होगा कि थोड़ा बहुत आपके फेस पे ब्राइट आ जाएगा, आपका फेस जो है थोड़ा बहुत ब्राइट दिखेगा, थोड़ा सा चमकीला दिखेगा। उसके बाद यहाँ से आप कलर कॉम्बिनेशन भी कर सकते हैं। यहाँ पे एच सी एल एडजस्टमेंट पे जा कर के इस तरीक़े से आप अपने हिसाब से यहाँ पे कलर भी दे सकते हैं अपने फेस पे। तो ये था कुछ तरीका जिसके हिस-, जिसका यूज़ करके आप अपने दाढ़ी को बना सकते हो और अपने हेयर में कटिंग कर सकते हो। हालांकि आपको इस फ़ोटो का लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, जो फ़ोटो मैंने स्मूथ किया है इसी फ़ोटो को मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप लोग डाउनलोड कीजिएगा एंड आप लोग भी सेम इसी फ़ोटो पे ट्राई कीजिए। उसके बाद आप अपने फ़ोटो पे इसको अप्लाई कर सकते हैं। बाकी दोस्तों वीडियो कैसी लगी, अच्छी लगे तो लाइक कीजिएगा, चैनल पर नए होंगे तो सब्सक्राइब कीजिएगा। बाकी मिलता है अगले फ्रेश वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।